जय भीम। Navyan Economic Education इस चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको ट्रेंड एनालिसिस के बारे में बताऊंगा। सो, यह ट्रेंड क्या होता है? ट्रेंड तीन टाइप के होते हैं। एक होता है अप ट्रेंड। मान लो यहाँ शेयर की प्राइस है हजार रुपये और वह इस तरीके से बढ़ रहा है, यहाँ से ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, तो वह इस डायरेक्शन में जा रहा है। मान लो यह हजार से दो हजार रुपये इसकी कीमत हो गई है यहाँ पर, ठीक है। तो यह जो शेयर है यह एक चैनल में ट्रेड कर रहा है। तो जनरली Share Market में लोग चैनल से ट्रेड करते हैं, यहाँ खरीद रहे हैं और यहाँ बेच रहे हैं, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हो, यह टॉप लाइन है, यह हाईएस्ट और यह हो गया लोएस्ट। तो प्रॉफिट बुकिंग लोग कैसे करते थे, हजार पे खरीदा, यहाँ शेयर बढ़ गया, इस चैनल पर आ गया, तो यहाँ बेच दो, फिर यहाँ खरीदो, फिर यहाँ वेट करो, फिर प्रॉफिट बुक करो, अगेन एंटर करो, अगेन प्रॉफिट बुक करो। सो इस तरीके से प्रॉफिट बुकिंग होती है। तो यह हो गया अप ट्रेंड। दूसरा जो ट्रेंड है, यहां मैं एक चैनल बना रहा हूं। मान लो यह वही शेयर है, मान लो यह दो हजार रुपये यहां पर है और समय के साथ वह गिर रहा है, तो वह एक चैनल में गिरेगा इस तरीके से, ठीक है। इसे कितने भी महीने लग सकते हैं, ये चार महीने भी लग सकते हैं, छः महीने भी लग सकते हैं गिरने में। वैसे ही यहाँ से यहाँ तक बढ़ने में दो महीने भी लग सकते हैं, चार महीने भी लग सकते हैं, छः महीने भी लग सकते हैं, ठीक है। अब जब भी शेयर डाउनवर्ड जा रहे हैं तो आपको क्या करना है, सिर्फ ऑब्जर्व करना है, ठीक है। तीसरे तरीके का ट्रेंड होता है साइडवेज, ठीक है, साइडवेज। तो मैं यहां लिख दे रहा हूं अप ट्रेंड, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ डाउन ट्रेंड, ठीक है। यह जो साइडवेज है यह अप ट्रेंड के पहले भी आ सकता है और डाउन ट्रेंड के बाद भी आ सकता है, ठीक है। तो साइडवेज में हम एक कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ठीक है। यह शेयर यहाँ से यहाँ तक गया और यह जो लाइन बनाई है यहाँ हम बनाते हैं रेजिस्टेंस लाइन, ठीक है। और यह जो लाइन है नीचे का, यह सपोर्ट लाइन, ठीक है। तो शेयर जब इस तरीके से बिहेव करता है, ऊपर गया नीचे गया, ऊपर गया नीचे गया, तो यह एक चैनल बना रहा है और यह है साइडवेज। तो रेजिस्टेंस में यहाँ पर लोग शेयर बेचेंगे तो वह नीचे आएगा, जैसे ही वो इस लेवल पे आएगा लोग खरीदने वाले बैठे हैं तो वह यहाँ खरीदेंगे और शेयर ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आप क्या देख रहे हैं, शेयर एक सपोर्ट प्राइस पर आ रहा है। तो लोग क्या करते हैं, सपोर्ट प्राइस में जनरली शेयर्स में एंट्री करते हैं, ठीक है। तो आपको शेयर्स में एंट्री कब करनी है, सपोर्ट लेवल पे या यहाँ पर जब अप ट्रेंड स्टार्ट हो रहा है, और आपको एग्जिट कहाँ करना है, इस लेवल पे। और यह एंट्री और एग्जिट की स्ट्रेटेजी आपको बनानी पड़ेगी आपके रिसर्च के हिसाब से। तो यह जो वीडियो है यह सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है और यह कोई शेयर खरीदने का एडवाइस नहीं है। तो यह जो वीडियो है आपको अगर पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।